नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज की अलंकार की क्लास में तो कल की क्लास में हमने पढ़ा था अनुपरास अलंकार अलंकार की परिभाशा जान ली थी ठीक है तो आज हम पढ़ेंगे यमक अलंकार, शलेश अलंकार, ब्रोकोक्ती अलंकार और बीपसा अलंकार बच्चों को दिक्त रहती है यमक और शलेश अलंकार में आपने कलास को पूरा देखना है उसके बाद निशकर्ष निकालना है कि आपको समझ आया कि नहीं मैं दावा करती हूँ कि जिस बच्चे ने कलास पूरी देख लिए उसे कोई प्रॉब्लम रहेगी ही नहीं यमक और शलेश को समझने में ठीक है तो सबसे पहले हम यमक अलंकार को देखते हैं मैंने काफी सारे उधारन लिये हैं आपको अच्छे से समझ आ जाएगा और अगर समझ आया तो लाइक भी करना है और एक प्यारा सो कमेंट भी देना है यहां कोई शब्द एक से अधिक बार आवे और प्रतेग स्थान पर भिन भिन अर्थ दे वहां पर क्या होता है यमक अलंकार होता है ठीक है वहां पर क्या होता है तेते नब में तारे यहां पर तारे आया है यहां पर भी तारे आया है तो एक शब्द दो बार आया लेकिन दोनों बार क्या है इसका अर्थ अलग है दोनों बार इसका अर्थ अलग है जेते तोम तारे प्रभू के लिए बात हो रही है कि जितने लोगों को प्रभु ने तारा है आपने तारा है उतने तो आसमान में तारे भी नहीं है इसका मतलब है तो यहाँ पर जो तारे शब्द है इसका मतलब है उधार करना ठीक है तारना अपने हमने ही कह देते कि तू ही तारनहार है यह कह देते है मतलब कि उधार करने व मतलब कि उतने तारे आस्मान में नहीं है इसका मतलब यो बात हो रही है पर मात्मा के लिए हो रही है पूरा एक ही परसंग है ये एक परसंग है ठीक है इस बात का आपको ख्यार रखना है ये बात आपको शिलेश में काम आएगी ठीक है तो अब आपको समझ आएं कि एक ही प एक तो करनक शब्द का प्रयोग दतूरे के लिए हुआ है ठीक है और एक करनक शब्द का प्रयोग सोने के लिए हुआ है ठीक है सोने के लिए गोल्ड के लिए हुआ है दतूरा आप जानते हैं जो शिप बगवान को चड़ाया जाता है ते सोग निमादक तादकाई ये इसमे कहा गया है कि एक कनक होता है दतूरा होता है जो तूरे का जो नशा होता है उसको उस नशे से आदमी क्या हो जाता है पगला जाता है और जिस आदमी के पास सोना अधिक हो जाए तो वो भी पगला जाता है तो इसका मतलब है कि दो शवदाए हैं दोनों का अर्था लग लग है लेकिन परसंग एक ही है एक आदमी के लिए ही ये बात हो रही है कि जिस आदमी ने दूरा खा लिया कुछ भी कर लिया वो क्या हो जाएगा पगला जाएगा और आदमी के पास होना आ गया अधिक तो भो भी पगला जाएगा मतलब कि एक ही आदमी के लिए ये बात हो रही है इसका मतलब यहाँ पर यमकलंकार है अगला उधारन देखे काली घटा का गमंड घटा घटा यहाँ आ गया यहाँ घटा का मतलब है आसमान में शाने वाली काली घटा ठीक है वारिश करने वाली और यहाँ पर घटने से मतलब है घटने से मतलब है कम होने से मतलब है लेकिन बात तो एक ही हो रही है जो काली घटा है उसका जो घमंड है वो घट गया कम हो गया बात एक ही हो रही है पर संग एक है तो यहां पर यमक अलंकार है अगला है सजना है मुझे सजना के लिए समझा रही है कि यहां भी सजना है सजना है मुझे सजना के लिए तो इसका मतलब क्या है जो सजना है सजना मतलब हो गया सजना सबरना खूब सूरत बनना अपना त्यार बगार होना ठीक है यहां पर सजना कौन है पती है तो एक इस्त्री है वो सज रही है किस के लिए पती के लिए तो सज भी वो ही रही है पती भी उसी कही है ठीक है तो बात एक ही हो रही है तो परसंग एक है तो यमक अलंकार का उधार्ण है नेक्स्ट देखिए तीन वेर खाती है वेर यहां पर भी है वेर यहां पर भी है यहां अर्थ है तीन बार ठीक है और यहां पर अर्थ है यहां पर अर्थ है तीन वेर एक फल होता है जो ठीक है सब जानते हैं वेर को फल होता है जो मतलब कि एक इस्तरी की बात हो रही है कि वो तीन बेरों को तीन बार खाती है एक सुबा खाली, एक दुपैर खाली, एक शाम खाली है ठीक है, तो इसका मतलब जितने भी उधारन हमने देख लिए सब में परसंग होता है, अर्थ शब्द दो होते है और आर्थ भी अलग-लग होता है उनका, ठीक है तो इसका मतलब उपमा अलंकार की फैचान क्या हो गई किसमें दो शब्द आएंगे, एक ही परसंग में दो शब्द आएंगे शब्द दोनों एक होंगे, आर्थ उनका अलग-लग लिया जाएगा तो ये हो गया हमारा उपमा कह दिया सौरी हमारा यमक अलंकार ठीक है अगला है शलेश अलंकार अब शलेश को आपने अच्छे से देखना है जहां किसी शब्द के एक से अर्थ निकलें वहां पर शलेश अलंकार होता है वही बात तो देखने में एक समान लग रही है कि शब्द के अलग अर्थ निकल रहे है वहाँ भी तो अलग अर्थ ही निकल रहे थे शलेश का अर्थ होता है चिप का हुआ शलेश का अर्थ होता है चिप का हुआ इसका वियर्थ आपको याद रखना है शलेश के दो भेद होते हैं ये भी अच्छा से जाद रखना अभवंग शलेश और सैभवंग शलेश ठीक है अब उधारन से समझिए यमक और शलेश में अंतर रह्मन पानी राखिये बिन पानी सब सून पानी गएना उभरे मोती मानस मानुश जोन ठीक है यहां क्या है पानी शब्दाया है पानी शब्दाया है तीनों का जो अर्थ मतलब कि अलग अलग है अगर हम देखें तो यहां पर भी तीन अर्थ निकाले हैं यहां पर भी तीन और यहां पर भी तीन ठीक है लेकिन जो पानी शब्द है एक तो मोती के लिए पानी का अर्थ ल प्लंकार होगा उसकी पंक्ति में पीछे ऐसे दो तीन मतलब के लगशे शब्द लिखे होंगे एक तो जिनके लिए उस शब्द के अर्थ का प्रयोग होगा ठीक है जैसे रह्मन पानी राखिए बिन पानी सब चून पानी गए न उबर है मोती मानुस मानुश चून मतलब मोत मोती चमक के बिना एक पानी का अर्थ है चमक हो गया ठीक है चमक के बिना मोती का कोई मोल नहीं जिस इनसान की इज़्द नहीं है वो को इनसान नहीं है मानुश के लिए इज़्द शब्द हो गया इज़्द का पानी का अर्थ इज़्द लिया गया है इज़्द समान सभा वाबिमान कुछ भी कह लीजिए ठीक है चाहिए अब भी न मरता कह लीजिए मतलब कि मनुश्य के लिए पानी का जो अर्थ है ये लिया गया और चून क्या होता है चून होता है आटा आटे के लिए पानी का अर्थ जो लिया गया है वो जल ही लिया गया है इसका मतलब क्या है कि अगर मोती में जमक नहीं तो क्या मोती है वो अगर मुनश्या की कोई इज़त नहीं कोई स्वाब भी मान नहीं तो क्या मुनश्या है कोई और अगर आटे में हम पानी नहीं डालेंगे तो क्या उसकी रोटी बन पाएगी तो इसका मतलब है कि जहां जो पानी शब्द आया है पानी शब्द आया है जो तीन जगा पर आया है अर्थिस के अलग अलग है लेकिन परसंग भी तीनों अलग है परसंग भी परसंग उसमें देखा था ना मैंने कह था अपने परसंग को याद रखना है जमक में परसंग एक ही था एक इंसान की बारे में दोनों शब्दों का प्रयोग हो रहा है यहां पर तीनों परसंग अलग अलग है मोती की बात हो रही है मनुश्या की बात हो रही है और आटे की बात हो रही है तीनों परसंग अ अगला उधारन है चरन धर्त शंका करत चित्बत चारियू और सुबरन को ढूंडत फिरत कभी बेविचारी चोर ठीक है यहां फिर आ गया कभी आ गया बेविचारी आ गया चोर आ गया यहां पर सुबरन की बात हो रही है सुबरन मतलब क्या होता है सोना होता है सोने का अर्थ तीनों जगां पर अलग अलग लिया गया है ठीक है सुबरन को ढूंडत फिरत कभी बेविचारी बेविचारी ठीक है बेविचारी चोर मतलब कि कभी कभी से अर्थ लिया गया है सुबरन का अच्छे वरनों से जिससे कभ अंदी सोच वाला व्यक्ति है जो सुबरन का अर्थ लेता है कि सुन्दर इस्तरी गोरी इस्तरी से मतलब गोरे रंग से सुबरन का अर्थ लेगा और चोर सुबरन का अर्थ लेगा सोने से ठीक है तो तीन अलग-लग परसांग हो गए और सुबरन के तीन अर्थ हो गए ठीक है इसका मतलब सुबरन में तीन अर्थ चिपके हुए हैं और तीनों अर्थ हैं अलग अलग प्रसंग में प्रयोग हो रही हैं कवी के लिए अच्छे वर्णों के रूप में सूबरन व्यविचारी के लिए अच्छी सुंदर इस्त्री के लिए और चोर के लिए सोने के लिए सूबरन का प्रयोग हुआ है उमीद है आपको समझाई होगी बस सबसे बड़ी पहचाना आपने ये देखनी है यहां पर शलेश अलंकार होगा इस परकार से आपको तीन अलग अलग आपको शब्द मिलेंगे जिनके लिए अलग अर्थ होगा प्रयोग हो रहा होगा ठीक है तो आगे देखते हैं ब्रकोकती अलंकार यह क्या होता है यहां बात किसी एक आश्या से कही गई जाए और सुनने वाला उससे कोई अलग ही अर्थ लेली वहां पर क्या होता है वरकोक्ति ये लंकार होता है वरकोक्ति के वी दो भेद होते हैं शिलेश वरकोक्ति और काकू ब्रकोक्ति दो इसके भेद होते हैं इसका उधारन देखिए, को तुम हो, इत आये कहां, घनशाम है, तो कित हूं बरसो, ठीक है, इसका अर्थ क्या है, कि राधा रानी अंदर बैठे हैं, ठीक है, बाहर काना जी आये हैं, काना ने दर्वाजा खटकटाया, और राधा ने पूछा कि कौन है, तो घनशाम जी ने क घनशाम, घनशाम के दो अर्थ हो गए, एक तो हो गए काला बादल और एक काना जी हो गए, तो यहां पर राधा ने घनशाम का जो अर्थ लिया, वो काले बादल से लिया, चाहे मजाक में कह लिजिए, इस परकार से कहा कि आप जाके बाहर बरसो, ठीक है, तो यहां पर लंकार आ गया जब किसी कतन में अत्यांत आदर घ्रिणा हर्ष शोक विसमे आदी भावों को व्यक्त करने के लिए एक शब्द की अनेक वार अवरती हो जाए वहां पर क्या होता है विपसाल अंकार होता है ठीक है आपने विसमे आदी बोदक चिन का आपको पता है ज्यादा तर वो इस अलंकार में आपको लगा मिलेगा जैसे हाँ हा इन्हें रोकन को टोकन लगावो तुम मतलब के विस्द विवेक ग्यान गौर्व दुलार यहां पर हाँ हा से का जो रिपीट हुआ इसका मतलब है कि गोपियों के बिरहकी को इस परकार से बात हो रही है तो वहां पर क्या हो गया है विपसालंकार इसके कई सारे उधारन लिए हैं इसको आपको थोड़ा से देहान में रखना है जैसे हहली हधिका है काम पर बस आपको नोट कर लेजिएगा यहां पर भी इसी अर्थ में ये प्रजोग हुआ है हली हली आ गया गया सुलगी सुलगी दगद भैशारा ठीक है यह हो सकता है कि आपके पेपर में आपको देखने के मिल सकते हैं क्योंकि यह मुख्या मुख्या उधारन है विपसालंकार के तो आपको इनको नोट करना है मेरी करुना हाहा खाती ठीक है यह हो गया बस यही उधारन है इसके तो आपको इनको नोट कर विपसालंकार में मतलब कि अधरगरना हर्श शोक अधिवावं को व्यक्त करने के लिए एक ही बात को हम रिपीट कर देते हैं जैसे मालने जी आपकी कोई सही लिए आपने उसे कुछ चीज के लिए पुछा है कि तुझे तो आपने पुछा इस परकार से कि तुझे तुझे नहीं चाहिए लेकिन उसको चाहिए था तो वो गुसे में कहेगी कि हाँ हाँ मुझे क्यों नहीं मुझे तो चाहिए नहीं इस परकार से जब वो हाँ हाँ दो बार कहेगी तो इसका मतलब क्या हो जाएगा तो वहाँ पर विपसा लंकार हो जाएगा तो ये थी हमारी आज की क्लास उमीद है आप लोगों को समझ आई होगी अगर आपको समझ आई तो लाइक करना और चैनल पर पहली बार आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अपना कुमेंट भी बताना कि आपको समझ आई तो अगली क्लास जल्द जल्द आने को बन करता है बच्चों को समझ आ रहा है तो मिलते हैं अगली क्लास में हम लंकार को कंप्लीट कर लेंगे तब तक के लिए भाई धन्यबाद